छू ले आसमां, जमी की तलाश न कर, जी ले ज़िंदगी, खुशी की तलाश न कर। तकदीर बदल जाएगी खुद ही मेरे दोस्त, मुस्कुराना सीख ले, वजह की तलाश न कर। नमस्कार मेरे दोस्तों, मैं फिर हाजिर हूँ एक नए थॉट, एक नए मोटिवेशनल पार्ट के साथ। तो आज का मेरा टॉपिक है कि किस तरह से हम बच्चों को मोटिवेट करें और ये कोशिश करें कि वो अपनी लाइफ में आगे बढ़ें। जैसे लास्ट टाइम मैंने आपको बोला था कि छोटी सी चीज़ों में भी हमें बच्चों को मोटिवेट करना चाहिए, तो उसी चीज़ पे मैं आज कहना चाहता हूँ। जैसे बहुत सारे बच्चे हैं हम लोगों के जो बहुत सारे अच्छे फील्ड में जा रहे हैं, तो क्यों ना हम उनको भी प्रोत्साहित करें, क्यों ना हम उनको भी उस चीज़ का प्रॉफिट बताते हुए, फ़ायदे बताते हुए उनसे बोले कि चलो अगर आप इस फील्ड में हो तो जो भी काम करो मन लगा के करो। अगर वो काम आप मन लगा के करते हो तो वो आपको उतना ही फ़ायदा देंगे और आपके जीवन में उतनी ही सफलता देगी जितना आप चाहते हो। बहुत बच्चे हैं, आज आपके बच्चे देखो क्लास एट्थ में है, नाइन्थ में है, उनका स्पोर्ट्स की तरफ रुझान है। क्योंकि आज आप देखिए मैं मैं नरेंद्र मोदी जी जो हमारे प्रधानमंत्री जी हैं, वो बिल्कुल ये चीज़ कोशिश कर रहे हैं कि हमारा देश खेल की तरफ भी जाए। तभी आप लोग नोटिस कीजिए कि हम लोग स्पोर्ट्स में, हम लोग फुटबॉल, इन सब चीज़ों में भी हम लोग धीरे धीरे आगे बढ़ने लगे हैं। तो आजकल की पीढ़ी के साथ ऐसा नहीं है, आजकल की पीढ़ी हर जगह जाना चाहती है, चाहे वो गेम्स हो, चाहे वो पढ़ाई हो, चाहे वो अदर एक्टिविटीज़ हो। तो उनके लिए जो बच्चे कोशिश कर रहे हैं किसी न किसी फील्ड में जाने की और वो हर बार कोशिश करते हैं कि कहीं ना कहीं वो अपना अच्छा दें, तो वहाँ हमें बच्चों को मोटिवेट करना चाहिए। कभी भी उनको किसी भी चीज़ को लेकर डिमोटिवेट नहीं करना चाहिए कि ये अच्छा नहीं है या इस पर कम ध्यान दो, पढ़ाई भी करो। हम लोग सबको ही जानते हैं कि पढ़ाई करना उतना ही ज़रूरी है जैसे हमारे शरीर के लिए खाना खाना। लेकिन उसके साथ अगर आपका बच्चा कोशिश करता है कि वो उसका अपना एक इंटरेस्ट डेवलप करे और उस इंटरेस्ट की तरफ जाए और आपको लगता है कि वो अपना टू थाउजेंड परसेंट उस चीज़ में दे रहा है, तो मैं आपसे कहता हूँ थोड़ा उसे टाइम दीजिए पढ़ाई के लिए, बिल्कुल उसे मोटिवेट कीजिए। ऐसा नहीं कहूँगा कि आप उसे बोले कि पढ़ाई नहीं होनी चाहिए, लेकिन <coughs> उसको वो जिस फील्ड में है उस फील्ड में भी कोशिश कीजिए कि वो उस फील्ड में अपना टू थाउजेंड परसेंट दे। जैसे मेरी नज़र में हमारे बहुत सारे बच्चे हैं जो आज अच्छा प्ले कर रहे हैं, थोड़ा सा लगता है कि उनका पढ़ाई का नुकसान हो रहा है, लेकिन जब हम उन्हें देखते हैं कि वो उस फील्ड में, जिस फील्ड में या जिस स्पोर्ट्स में वो गए हैं, उसमें अपना टू थाउजेंड परसेंट दे रहे हैं, और रियली बहुत खुशी होती है जब हम उन बच्चों को देखते हैं जिनको कभी हम कहते थे बेटा पढ़ो, अच्छा करो, थोड़ा सा और अपने आप को एक्सप्रेस करो, लेकिन आज वो बच्चों ने करके दिखाया है कि सर हमारे पास भी एक अपना ऐसा हथियार है जिनसे हम भी अपने आप को प्रस्तुत कर सकते हैं और हमारा भी अपना एक फील्ड है। तो मैं आज सबसे यही विनती करना चाहूँगा कि बच्चा, आपका बच्चा, सी हम बार बार एक चीज़ कहते हैं कि हमने उसको अपनी छाँव में रखा है। अगर हमने उसे छाँव में रखा है तो हमें पता है कि वो किस फील्ड में अपने आप को आगे करता है।
मैं ये नहीं कहता हूँ पेरेंट्स या जितने भी मेरे फ्रेंड्स हैं कि आप कोई एक्शन ना लें बच्चे की पढ़ाई को लेके या किसी और चीज़ को लेके, लेकिन अगर उसको आपको लगता है कि वो किसी फील्ड में जाना चाहता है जाना चाहता है, तो मेरे अकॉर्डिंग मैं यही आपसे मोटिवेशनल बात कहूँगा कि प्लीज़ उसे मौका दीजिए कि वो उस फील्ड में भी अपनी प्रतिभा को दिखाए। नहीं तो कल ऐसा ना हो कि वो बच्चे ने कहा कि मुझे इस फील्ड में जाना है, आपने बोला नहीं पढ़ाई करनी है, तो कल हम ये भी नहीं कह सकते कि बेटा तुमने पढ़ाई में अच्छा क्यों नहीं करा, क्योंकि वो साफ साफ बात है कि आपने जो उसका मोटिवेशनल फील्ड था उसको आपने कैंसिल किया। तो ये मेरी सबसे रिक्वेस्ट है कि अपने बच्चों को, अपने स्टूडेंट को, अपने फ्रेंड को अगर वो किसी अच्छी फील्ड में जाने के लिए बोल रहा है, सो प्लीज़ उसे मोटिवेट कीजिए और उसका बाद में आप रिजल्ट देख के ना खुद ही खुश होंगे कि आपका दिया गया फैसला बहुत अच्छा था।